Dragon fruit देखने में जितना खूबसूरत लगता है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इसका लाल रंग अपने मन को बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करता है। ऐसे में प्रेग्नेंट लेडीज़ हमेशा ये सोचती हैं कि क्या हम अपने प्रेगनेंसी के दौरान ड्रैगन फ्रूट खा सकते हैं या नहीं, और अगर हमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस रखनी है, कुछ सावधानियां बरतनी हैं तो वो क्या है, किन महीनों में ड्रैगन फ्रूट को खाया जा सकता है और किन मंथ्स में ड्रैगन फ्रूट को अवॉइड करना चाहिए। उन्हीं सारी चीज़ों को लेकर के हम इस वीडियो में आ गए हैं। आपके मन में ये जो सवाल है इसको दूर करने। चलिए वीडियो के साथ में बने रहिएगा, अंत तक वीडियो देखेगा सारी जानकारी पाने के लिए। साथ ही साथ Pregnancy Care India को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, जो ड्रैगन फ्रूट होता है वो उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अच्छी क्वालिटी का फ़ैट होता है, साथ ही साथ ये फ़ैट जो होता है आपको दिन भर एनर्जी दे के रखता है, आपके जो मेटाबॉलिज्म होता है उसको सही बना के रखता है। प्रेगनेंसी के दौरान मेटाबॉलिज्म भी काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। ऐसे में अगर आप अच्छे फैट्स लेते हैं तो आपका मेटाबॉलिक रेट भी अच्छा रहता है। साथ ही साथ ये जो फीटस के ब्रेन के फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है। इसीलिए ड्रैगन फ्रूट जो है आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन आपको सही मात्रा में खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये फ़ैट में बहुत ज़्यादा रिच होता है। तो जितने भी फ़ैट में रिच हुए या कोई भी अधिक मात्रा में कोई भी चीज़ आप खाएंगे तो इससे आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। फैट्स होने के साथ साथ ड्रैगन फ्रूट में कार्बोहाइड्रेट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि आपको ऊर्जा देते हैं, आपके शरीर में एनर्जी बनाए रखते हैं। और ये जो ड्रैगन फ्रूट होता है ये आपको इन्फेक्शन से भी बचाता है और ये प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे तक भी जाता है, जिससे कि किसी भी तरीके का इन्फेक्शन वगैरह नहीं होता और अगर कोई इन्फेक्शन है तो उसको रोकने में हेल्प करता है। ड्रैगन फ्रूट में anti fungal and anti bacterial properties होती हैं। कॉन्स्टिपेशन में भी राहत देता है। ड्रैगन फ्रूट में फाइबर काफ़ी ज़्यादा होता है और प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज़ की समस्या होना एक आम बात है। ऐसे में जब आप ड्रैगन फ्रूट का सेवन करते हैं तो आपकी कब्ज़ की समस्या दूर हो जाती है और आपका पाचन तंत्र काफ़ी तंदुरुस्त हो जाता है। हीमोग्लोबिन बढ़ाता है। इसमें आयरन की जो मात्रा होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। प्रेगनेंसी के दौरान हीमोग्लोबिन अच्छा मेंटेन रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इससे आपके एनीमिया की समस्या वगैरह वो सब कम हो जाती हैं और प्रेगनेंसी में आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन अच्छा रहना चाहिए, अच्छी मात्रा में रहना चाहिए। तो अगर आपका हीमोग्लोबिन 12 से थोड़ा भी कम है तो आपको ड्रैगन फ्रूट अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए।
साथ ही साथ ये कैल्शियम में भी बहुत ज़्यादा रिच होता है, इसीलिए ये हड्डियों के विकास में मदद करता है। बच्चे की जो बोन्स के फॉर्मेशन होता है उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसमें फॉस्फोरस भी होता है और ये दोनों ही मिनरल और ड्रैगन फ्रूट में अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये डेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। बच्चे के जो दांत हैं बहुत ही अच्छे आते हैं, मजबूत आते हैं और हड्डियों का विकास भी बहुत ही मजबूत होता है। प्री क्लम्जिया होने से रोकता है। गर्भवती महिलाओं में जब भी हाई ब्लड प्रेशर होता है उसके कारण प्री क्लम्जिया का खतरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये क्या होता है, प्री क्लम्जिया को कैसे रोका जा सकता है, वो सारे वीडियो में वो सारी बातें हम किसी और वीडियो में करेंगे। लेकिन प्री क्लम्जिया का खतरा एक काफ़ी ज़्यादा डेंजरस चीज़ होती है माँ और बच्चे दोनों के लिए। ड्रैगन फ्रूट से ब्लड प्रेशर जो है वो स्टेबल रहता है, ब्लड शुगर भी कंट्रोल रहता है, जिससे कि आपकी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस जो है वो काफ़ी कम हो जाती हैं और आपकी प्रेगनेंसी काफ़ी हेल्दी रहती है। इसीलिए ड्रैगन फ्रूट को अपनी डाइट में शामिल करना बिल्कुल भी ना भूलें और आपके डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिए। हो सकता है कि अगर आपको कोई एलर्जी वगैरह है तो उस केस में डॉक्टर हो सकता है कि ड्रैगन फ्रूट के लिए मना करें, अदरवाइज़ और किसी भी केस में ड्रैगन फ्रूट के लिए मना नहीं किया जाता। ये एक बहुत ही हेल्दी फ्रूट होता है। हम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस तरीके की और भी बहुत सारी जानकारी पाने के लिए प्रेगनेंसी केयर इंडिया को सब्सक्राइब ज़रूर करें।